Hello everyone, welcome on my YouTube channel. इस वीडियो में हम rajesh exports कंपनी की डिटेल एनालिसिस करने वाले हैं। इस कंपनी की शेयर प्राइस छः सौ बावन रुपये और एक दिन में पॉइंट फाइव एट परसेंट की तेज़ी देखने को मिली है। पिछले पाँच दिन में साढ़े आठ परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न, पिछले एक महीनों में साढ़े सात परसेंट के नेगेटिव रिटर्न, पिछले छः महीनों में दस परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न, ऑलमोस्ट ग्यारह परसेंट के, एक साल में आठ परसेंट के नेगेटिव रिटर्न दिए, पाँच सालों में नौ परसेंट के नेगेटिव रिटर्न और मैक्सिमम रिटर्न्स की बात करें तो तीस हज़ार नौ सौ परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न दिए। तो क्या इस कंपनी के शेयर्स को खरीदना चाहिए या अवॉइड करना चाहिए? तो जैसा कि आप यहाँ चार्ट पैटर्न देख सकते हो, इस stocks में काफ़ी ज़्यादा वॉलेटिलिटीज़ भी देखने को मिली है। कंपनी के फंडामेंटल्स की बात करें तो ये जो कंपनी है global manufacturing of gold and gold products marketing network with the distribution through experts, wholesale, direct to customer with the retail brands, refines over 35% world gold. मतलब ये जो कंपनी है gold manufacturing and gold products में वर्क कर रही है। मार्केट कैपिटलाइजेशन उन्नीस हज़ार दो सौ पैंतालीस करोड़ का है। stock का लो पाँच सौ रुपये, stock का ही एक हज़ार तीस रुपये। यहाँ बात करें stock के पीई की सोलह है, बुक वैल्यू चार सौ छप्पन रुपये, डिविडेंड यील्ड पॉइंट वन फाइव है। कंपनी बहुत कम यहाँ पे डिविडेंड दे रही है। आरओसी भी काफ़ी कम है, आठ परसेंट, रिटर्न ऑन इक्विटी आठ परसेंट है। फेस वैल्यू एक रुपये की है, यानी stock स्प्लिट हुआ है। यहाँ पे बात करें प्रमोटर होल्डिंग चौवन परसेंट है और डेप्ट की बात करें तो बिल्कुल लो डेप्ट वाली कंपनी है, मात्र सात सौ बीस करोड़ का ही डेप्ट देखने को मिला है। एफ आई एस होल्डिंग साढ़े सत्रह परसेंट है और एफ आई एस ने पॉइंट जीरो फाइव परसेंट के स्टेक्स यहाँ पे बाई किए हैं। डी आई एस होल्डिंग ग्यारह परसेंट है और डी आई एस ने जीरो पॉइंट जीरो एट परसेंट के स्टेक्स यहाँ पे सेल आउट किए हैं। यहाँ बात करें डायमंड ज्वेलरीज में इस कंपनी की जो रैंक है सेकंड नंबर है। फर्स्ट नंबर की जो कंपनी है टाइटन एंड सेकंड है rajesh exports लिमिटेड। यहाँ पे बात करें प्रॉफिट्स की तो इस कंपनी का जो quarter on quarter basis profit है काफ़ी स्ट्रॉन्ग बढ़ते हुए देखने को मिला, तीन सौ दो सौ बहत्तर करोड़, तीन सौ तिहत्तर करोड़ एंड अभी चार सौ बाईस करोड़ का दिसंबर में प्रॉफिट अर्न किया है। इसी के साथ साथ year on year basis profit की बात करें तो ईयर ऑन ईयर बेसिस भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग प्रॉफिट देखने को मिला, एक हज़ार से बारह सौ करोड़ का प्रॉफिट। बैलेंस शीट में कंपनी के रिजर्व्स की बात करें तो कंपनी के रिजर्व्स काफ़ी स्ट्रॉन्ग हमें देखने को मिले, कंटिन्यूस बढ़ते हुए देखने को मिले, ग्यारह हज़ार, बारह हज़ार, तेरह हज़ार चार सौ करोड़ के, और कंपनी ने अपना बोरिंग्स काफ़ी कम किया है। अभी कंपनी का बोरिंग सात सौ बीस करोड़ ही देखने को मिला है, जो कि कंपनीज के लिए काफ़ी अच्छा होता है। जितना कंपनी अपना बोरिंग्स कम करती है और अपने रिजर्व्स को बढ़ाती है, उतना ही कंपनी फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग बनती चली जाती है। यहाँ पे प्रमोटर होल्डिंग 54% है, एफ आई एस के पास काफ़ी स्ट्रॉन्ग शेयर्स हैं सत्रह परसेंट के, डी आई एस के पास ग्यारह परसेंट और पब्लिक होल्डिंग सत्रह परसेंट है। यानी ऑल ओवर इस कंपनी के फंडामेंटल्स काफ़ी स्ट्रॉन्ग देखने को मिले।
बीएसई पर इस stock के एनालिसिस करते हैं तो आप यहाँ देख सकते हो कि कंपनी ने कोई डिविडेंड दिया है, stock स्प्लिट किया है या बोनस दिया है। तो हाल में ही कंपनी ने एक रुपये पर share डिविडेंड दिया है। और यहाँ पे बात करें बोनस की तो कंपनी ने 2008 में एक के बदले दो share यहाँ पे बोनस भी दिए हैं। अगर आपके पास इस कंपनी के share हैं तो आपको थोड़ा पेशेंस रखना होगा, क्योंकि इससे पहले भी इस stock में काफ़ी बार गिरावट हो चुकी है। तो stock में पेशेंस रखिए, लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड रखोगे तो आपको काफ़ी अच्छा रिटर्न्स मिलेगा। Thank you दोस्तों।